अपनी पत्नी के साथ रहता था एक दिन वह किसान अपने खेतों की तरफ जा रहा था तभी उसे एक गड़े में से आवाज आती है अरे ये कैसी आवाज है? लगता है कोई कुट्टे का बच्चा है जो मुसीबत में है मुझे इसे बचाना होगा नहीं तो ये मर जाएगा फिर वह गड़े में जांक कर देखता है तो उसे वहाँ एक छोटासा कुट्टे का बच्चा दिखाई देता है वह उसे देखकर दंग रह जाता है उसका रंग नीला होता है ये तो कोई कुट्टे का बच्चा लगता है लेकिन ये तो नीले रंका है, मैंने तो इससे पहले कभी भी नीले रंका कुट्ता नहीं देखा, इसे घर ले चलता हूँ, सुमन तो इसे देखकर बहुत खुश हो जाएगी फिर वह किसान उस बच्चे को निकालता है और अपने साथ लेकर घर की ओर चल देता है अरे सुमन, जल्दी बाहर आओ, देखो, मैं तुम्हारे लिए क्या लाया हूँ तब ही उसकी पत्मी बाहर आती है और कुट्टे के बच्चे को किसान के हाथ में देखकर चौंक जाती है हाई, कितना प्यारा है, ये तो नीने रंग्चा है, अजी आपको कहां से मिला, क्या मैं इसे अपने साथ रख सकती हूँ मुझे बच्चपन से एक कुट्टे के बच्चे को पालने का बहुत शौक था हाँ, हाँ, क्यों नहीं, मैं इसे तुम्हारे लिए ही तो लाया हूँ लेकिन ये आपको मिला कहां से? मैं खेत की तरफ जा रहा था, तबी अचानक गड़े से इसके रूनी की आवास आई मैंने जहांक कर देखा, तो मुझे ये उसमें पड़ा हुआ मिला ये जरूर भूखा होगा, तुम इसे कुछ खाने को दे दो इतना बोल कर किसान वहां से चला जाता है, फिर सुमन उसकी खूब देख भाल करती है वह दिन भर उसके साथ खेलता कूटता है, सुमन ये उसे पाकर बहुत खुश थी वह कुटता पूरे गाउं में आकरशन का केंज था, वह जब भी गाउं में घूमने निकल था, सारे गाउं वालों की नजर उसी पर टिक जाती थी क्योंकि किसी ने भी नीले रंग का कुटता पहले अपनी जिंदगी में कभी भी नहीं देखा था अरे हरिया, देख तो, ये उसी किसान का पिल्ला है, तुने कभी नीले रंग का कुटता देखा है क्या? नहीं भाई मैंने तो पहली बार ऐसा कुट्टा देखा है लेकिन ये इस किसान को मिला कहां से इतना अनोखा कुट्टा खरीदने की हैसियत तो इस किसान की है नहीं अरे भाई इसे तो ये किसी गड़े में पड़ा हुआ मिला था मुझे तो लगता है जरूर ही ये कोई जादुई कुट्ता है तुम्हें क्या लगता है बाजार में इसकी क्या कीमत होगी भाई ये तो नायाब चीज है ये तो अनमोल होगा इसके हमें मो मांगे पैसे मिलेंग भाई हर नायाब चीज़ पर तो सिर्फ हमारा ही अधिकार है देर किस बात की आज रात को ही इसे किसान के घर से चुरा लेंगे रात होने पर किसान और उसकी पत्नी घर में सो रहे होते हैं तभी ललन और हरिया किसान के घर में घुज जाते हैं और नीलू को बहलाने फुसलाने लगते हैं ले ले बेटा बिसकुट खा ले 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 आजा आजा वह जट से उसे बुरे में कैद कर लेते हैं और वहाँ से 9-11 हो जाते हैं और भाग कर अपनी घर आ जाते हैं हरिया भाई, एक काम तो पूरा हो गया बस अब इसे शहर जाकर किसी को बेचना बाकी है शुबकाम में देरी किस बात की हम कल सुबा होते ही इसे शहर जाकर किसी को बेच आएंगे अगले दे तुबा होने पर वे दोनों नीलू को बोरे में डालते हैं और उसे बेचने के लिए निकल पड़ते हैं राफ्ते में उन्हें एक सेट मिलता है उसे उस बोरे में से अजीब अजीब से आवाजे आती है अरे भाई रुको रुको इस बोरे में क्या भर कर ले जा रहे हो भाई ये एक जादू ही कुट्टा है ऐसा कुट्टा पूरी दुनिया में केवल एक हाई है ऐसा कैसे हो सकता है बाई, जरा मुझे भी तो दिखाओ वह सेथ नीलू को देख कर चौंक जाता है तुम्हें इसके लिए सा सोने की मुद्राएं देनी होंगी ठीक है, मुझे मन्जूर है वही दूसरी तरफ नीलू को घर में ना पाकर सुमन और किसान परिशान हो जाते है सुमन का रो रो कर बुरा हाल हो जाता है नीलू तुम कहां चले गए, तुम्हारे बिना मैं कैसे जीऊगी वापस आ जाओ ना नीलू अजी, मेरे नीलू को कई से भी ढून कर लाइए जब तिक वह वापस नहीं आएगा, मैं खाना नहीं खाओंगी ठीक है, ठीक है, तुम रोना बंद करो, मैं उसे ढून कर लाता हूँ फिर किसान गाओं में लोगों से नीलू के बारे में पूछता है अरे भाई, मैंने तुम्हारे कुत्ते को देखा था वो ललन और हरिया तुम्हारे घर से बोरे में किसी को बरकर ले जा रहे थे वो अवश्य ही तुम्हारा कुत्ता होगा फिर किसान भागता हुआ ललन के घर जाता है ललन मुझे पता चल गया है तुम ही ने मेरे नीलू को चुराया है उसे अभी के अभी वापस लोटा दो नहीं तो मुख्या से कहकर तुम्हें कड़ी से कड़ी सजा दिलवाऊंगा अरे हरिया भाई इसे कैसे पता चल गया मुझे लगता है किसी ने हमें उसे चुराते हुए देख लिया होगा मुझे अभी के अभी मेरा कुट्टा वापस करो नहीं तो अच्छा नहीं होगा इतना बोल कर किसान वहां से चला जाता है अरे मर गए रे अब क्या करें ये तो थानेदार की धमकी दे कर गया है ललन भाई मुझे जेल नहीं जाना खुछ करो न हाई रे अब क्या होगा चलो उस सेट को ढूंडते हैं उसे उसके सारे पैसे लोटा कर उस कुट्वे को वापस ले लेंगे वे दुनों सेट की तलाश में निकल पड़ते हैं लेकिन बहुर देर तक ढूंडने पर भी उन्हें वह सेट नहीं मिलता ललन भाई यहां तो सेट का कोई नामो निशान ही नहीं है ना जाने अब तक कहा निकल गया होगा अब क्या करें हमरे पास कल सुबह तक का ही वक्त है अरे अरिया वो देख यह तो बिल्कुल किसान के कुट्टे जैसा ही लग रहा है तुम्हारी आखों में मोतिया बिंध हो गया है क्या बेवकूफ किसान का कुट्टा नीले रंग का था और ये तो भूरे रंग का है क्या तुम्हें नीले और भूरे रंग में फर्क दिखाई नहीं देता अरे तो क्या हुआ अगर हम इसे नीले रंग से रंग दें तो उसके बाद ये हूबहू नीलू जैसा ही दिखेगा बात तो तुम सही कहते हो भाई चलो फिर देर किस बात की अभी इसे पकड़ते हैं फिर वे दोनों उस कुट्टे को पकड़ कर अपने घर ले जाते हैं और नीले रंग का पानी घोल कर उसे उसमें डुबो डुबो कर उसका रंग भी नीला कर देते हैं अरे भाई हरिया ये तो बिलकुल नीलू कैसा ही दिख रहा है फिर अगले दिन वे उस कुट्टे को अपने साथ लेकर किसान की घर जाते हैं अरे भाई मोहन देखो हम तुम्हारे लिए क्या लाए हैं जल्दी आओ तुम्हारा नीलू आपस आ गया है जल्दी आओ किसान और सुमन की खुशी का ठिकाना नहीं रहा लल्लन और हरिया तुमने गुनाह तो बहुत बड़ा किया था लेकिन वक्त रहते तुमने अपनी गल्ती को सुधार लिया इसलिए मुझे तुमसे अब कोई शिकायत नहीं है तुम दोनों जा सकते हो फिर वे दोनों वहां से निकल जाते हैं नीलू तुम वापस आ गये मुझे तुमारी कितनी फिक्र हो रही थी कहां चले गये थे तुम हाँ आज की बाद मैं तुमें कभी अकेला नहीं छोड़ूंगी मेरा नीलू इतने दिनों बाद घर आया है इतना गंदा भी हो गया है चलो अब हम नहाई-नहाई करेंगे फिर सुमन उसे नहलाने लगती है अले मेला नीलू नहाई-नही करेगा इतना गंदा हो गया है पानी उसके उपर पड़ते ही वह कुत्ता छट पटाने लगता है अरे क्या हो अनिलू तुझे तो नहाना बहुत पसंद था आज क्या हो गया तुझे तभी उसका सारा नीला रंग उतरने लगता है अरे ये क्या इसका रंग क्यों उतर रहा है तभी वा कुट्ता गुसे में आकर सुमन को काट लेता है अरे मरवी रे, हाई रे, अरे सुनो जी, इसने तो मुझे काट खाया हाई रे अजी सुनते हो, जल्दी आओ मुझे लगता है ये हमारा नीलू नहीं है देखो, इसका तो सारा रंगी उतर गया ये तुमने ठीक नहीं किया ललन, अब मुझे से बुरा कोई नहीं होगा फिर किसान गुसे में ललन और हर्या की घर जाता है ए ललन, दर्वाजा खोल, ए ललन जल्दी दर्वाजा खोल, नहीं तो इसे तोड़ दूगा आज तुझे मुझे से कोई नहीं बचा सकता अरे मर गहरे, ये तो उसी किसान की आवाज है, लगता है इसे हमरी तर्कीब के बारे में पता चल गया अरे क्या हुआ भाई, इतने गुसे में क्यों हो तुमें क्या लगता है, मैं बेवकूफ हूँ, तुम किसी भी आवारा कुत्ते को नीला रंग चड़ा कर हमें दे दोगे, और हम मान लेंगे कि वो नीलू है भाई, हमें माफ कर दो, हमने उस सेट को ढूणने की बहुत कोशिश की, लेकिन उसका कोई नामों निशान नहीं मिला भाई, तुम ये सौ मुद्राएं रख लो, अब इससे ज्यादा हम तुम्हारे लिए और कुछ नहीं कर सकते अगर तुम चाहो तो हमें जेल भिजवा दो, हम दोनों अपनी गलती की सजा काटने को तयार है किसान उदास हो जाता है और उनसे सौ मुद्राएं लेकर वापस अपने घर आ जाता है मुझे माफ कर दो सुमन, मैं तुम्हारे नीलू का नहीं ढून पाया ये लो, ये सौ मुद्राएं हैं, नीलू को बेचने पर उन्हें इतने पैसे मिले थे जो उन्होंने मुझे दे दिये हैं, उन्हें अपनी गलती का बहुत पच्चतावा है लेकिन अब कुछ नहीं हो सकता नहीं, मेरा नीलू जरूर वापस आएगा हमें काम करते हैं, कल सुबह इन सौ मुद्राओं का भोजन खरीद कर गरीबों में बाट देंगे क्या पता उनकी दी हुई दुआउं से हमारा नीलू वापस आ जाए अगले दिन सुबह होने पर वे दोनों उन पैसों से गरीबों में भोजन बाट देते हैं और वापस अपने घर की ओर चल देते हैं, तभी उने कुछ आवाजे सुनाई देती हैं वे दोनों चौक जाते हैं, अरे ये तो मेड़ी नीलू की आवाज है, नीलू, नीलू, तुम कहा हो तभी सामने से नीलू भागता हुआ उनके पास आता है नीलू तुम वापस आगे, तुम कहां चले गए थे, मैं तुम्हारे बिना कितनी उदास हो गई थी किसी ने सची कहा है, दुआउं में बहुत शक्ति होती है